जैविक खेती ऐसी खेती होती है जिसमें हम कृत्रिम उर्वरकों, रसायनों, पीड़कनाशियों, वृद्धि नियामकों आदि का प्रयोग नहीं करते। अगर हम पशुओं का उत्पादन कर रहे हैं या पशुधन का उत्पादन कर रहे हैं तो हमें उनको जैविक खाद्य पदार्थ खिलाना है और साथ ही जो एंटीबायोटिक्स हैं या वृद्धि नियामक हैं और जो हार्मोन्स वगैरह हैं उनको हम उनमें पौधों, जानवरों में इस्तेमाल में नहीं लाते। इसी प्रकार हम मधुमक्खी पालन भी जैविक विधि से कर सकते हैं। अब बात आती है कि जैविक खेती की ज़रूरत क्यों है। सबसे पहला है कि जो हमारे उत्पाद उत्पादन के उपदान हैं, फैक्टर्स हैं फसल उत्पादन के, उनकी उत्पादकता में लगातार कमी आ रही है। जैसे 15-20 साल पहले एक किलोग्राम नाइट्रोजन के उर्वरक से हमको धान का 25 से 30 किलोग्राम दाना मिल जाता था, लेकिन अब एक किलोग्राम नाइट्रोजन से हमें मात्र 15 से 18 किलोग्राम धान का दाना मिलता है। यानी नाइट्रोजन की मात्रा तो उतनी है, लेकिन उस मात्रा की उत्पादन क्षमता में कमी आ गई है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो हमारी जो मृदा है और वायु है और जो जल है, इनका भी प्रदूषण हो गया है। जो हमारे रसायन हैं, जैसे खास करके पीड़क नाशी, पेस्टिसाइड्स और भारी भारी धातु, हैवी मेटल्स, ये हमारी मृदा में कहीं कहीं पर बढ़ गई हैं, जल में बढ़ गई हैं और कहीं कहीं पर हवा का प्रदूषण हो चुका है। साथ ही जो खाद्य पदार्थ है हमारा, वो भी असुरक्षित होता जा रहा है। कहीं कहीं पर ऐसा भी पाया जा रहा है कि जो हमारे पेस्टिसाइड हैं वो बैंड पेस्टिसाइड, यानी ऐसे पेस्टिसाइड जिनको हम प्रयोग नहीं कर सकते, बैन है उन पे, उन वो पेस्टिसाइड भी हमारी फसलों में पाए जा रहे हैं और उनकी जो मात्रा है, जो अवशेष हैं पेस्टिसाइड के, पीड़कनाशियों के, वो ज़रूरत से बहुत ज़्यादा हमारे खाद्य पदार्थों में पाए जा रहे हैं। कई बार तो 200 गुना, 300 गुना तक ये पीड़कनाशी खाद्य पदार्थों में आ रहे हैं और, और इससे हमारे मृदा का स्वास्थ्य खराब हो रहा है, मानव का स्वास्थ्य खराब हो रहा है और जो पशुधन है उसका भी स्वास्थ्य खराब हो रहा है। वर्तमान समय में अगर हम देखें, जैविक खेती विश्व में लगभग एक सौ बासठ देशों में की जा रही है और 37 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्रफल में की जा रही है और ये लगभग 18 लाख फार्मर पूरे विश्व में जैविक खेती में लगे हैं। अगर अपने देश की बात करें तो यहाँ पर लगभग चार दशमलव सात दो मिलियन हेक्टेयर क्षेत्रफल पर जैविक खेती की जा रही है। इसमें से 4 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र ऐसा है जो हमें वन्य क्षेत्रों में है, यानी है तो प्रमाणित, लेकिन वन्य क्षेत्र या जंगली क्षेत्रों से या वनों से ये चीज़ें, ऑर्गेनिक चीज़ें, जैविक चीज़ें हमें प्राप्त हो रही हैं। जबकि जो हमारा कृषि क्षेत्र है, जो कल्टीवेटेड लैंड है जैविक खेती के अंतर्गत, ये थोड़ा कम है। ये दशमलव सात दो मिलियन हेक्टेयर या सात दशमलव दो लाख हेक्टेयर वर्ष 2013-14 में रहा। राज्यों में सबसे अग्रणी राज्य हमारे यहाँ है मध्य प्रदेश है, राजस्थान है, केरल है, सिक्किम है, उत्तराखंड है और अनेक राज्यों में इस समय जैविक खेती और जैविक उत्पादन किया जा रहा है।